Welcome to JM Kitchen मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिये और मेरे आने वाले वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइक़ण पर क्लिक कीजिये हेलो फ्रेंड्स वैलकम तो JM Kitchen आज हम बनाने वाले हैं इंस्टन डूकला जो कि हम रवे से बनाएंगे यहां बनाना बहुत ही आसाने और यहां 15 से फिर्स मिनेट में आपका रेडी हो जाता है तो आईए हम बनाते है इंस्टन डोकला बैटर बनाने के लिए हमें चाहिए दो कटोरी रवा, एक कटोरी बेशन, एक चमच तेल, तीन कटोरी पानी यहां पर मैंने यह लेमन, एलो कलर का पीला रंग लिया है यह कुल साथ रुपे की डिपी आती है, आप इसे ले सकते है इसके बाद हमें चाहिए एक चमच नमक, आदा चमच सोड़ा, आदा चमच निम्बुसर, एक चमच चीनी अब हम तड़का लगाने के लिए देखते हैं, यहां पर मैंने लिये हैं, कुछ कड़ी पत्ते और दो मिर्ची जिने में ने लम्मे लम्मे कट कर लिये हैं और यहां मैंने लिया है राई और तिली, गाली शुल के लिए हमें लिया हैं, यहां पर धनिया पत्ता आएए हम दोकला बैटर रेडि करते हैं तेन एक पर बड़ा साथ बावल भी भी है तिन कट्वर पानी के सर्ट आपको जो पानी ऑपको यहां पर रवा और वैसन लेना है मिंट्स आपको सेम कटोरी ही यूज करना है रवा बेसान और पानी के लिए तब ही आपके ढोपला जो है वो सही बनेगा तो मैं यहाँ पर तीन कटोरी पानी लेती हूँ है है थी यहां मैंने टीन कटोरी बानी लिया है चमचची निपी निम्भू इस जो मैंने लिया था है यहां पर आदा चमच हमारा यह जो बेकिंग सब्सक्राइब है पूरी प्रोसेस के लास्ट में दालना इसलिए हम भी इसका यूज नहीं करेंगे हम इसे साइट में रख देंगे अब हम इसमें दालेंगे एक चम्मच नमक जो कि मैंने पहले ही किनके रखा था एक चम्मच तेल कुकिंग अब यह अच्छा से मिक्स कर देंगे एक चुटकी पीला रंग जोक मैंने आपको बताया था इससे रोकले में बहुत ही अच्छा कलर आता है अब हम इन सब सामागरी को मिक्स कर देंगे यहां पर मैंने इसे मिक्स कर दिया है अब हम इसमें एड़ करेंगे दो कटोरी रवा और एक कटोरी बेसन हमें अच्छी तरह मिक्स कर लेना है कि लुस में ड colour anno चाहिए एक्टम बेटर सॉफ्ड होना चाहिए तब तक कि कि मिक्स कर сказал है अच्छी छेत लेना है ताकि हमें हमारा तरहrd एक-दम साफ्ड हो जाए इससे अच्छे बढ़ ही अच्छे दोगा है डिखलें簡र है आप देख सकते हैं हमारा बैटा कितना ठीक है अब हमारा बैटा रेडियो चुका है हम इसे पाच मिनिट के लिए इसे ही रहनेंगे तब तक हम दूकला मेकर गरम करने के लिए रखते हैं अब हम इसमें दालेंगे तीन ग्लास पानी अब हम इस पानी में एड करेंगे थोड़ा सामचुर पाउडर यहां आप नीबू भी दाल सकते हैं ताकि हमारा जो यह दूकला पैने वो नीचे से काला ना हो इसके लिए यह टिप्स बहुत ही इंपॉर्टन है फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इसमें अमचुर दाला है क्योंकि हमारा जो यह दूकला पैने यह निचे से काला हो जाता है तो अमचुर या नीबू दालने से यह पैन काला नहीं होगा इसलिए हम यहां पर नीबू का या अमचुर का यूज करते हैं पानी में उबाराने देंग पुरा आयल लगा लेंगे ताकि हमारे डोकले प्लेट में चिपके नहीं इसले मैं यहां पर इसे आयल लगा रही हूं कि अब आप कि अब आप कि अब आप कि अब यहां पर नोख committed आपर हम ने दोनों के ऑईं लगा लिया अब हम चलेंगे हमारे के तरब जो की हमने सेयट होनी के लिए रखा तक करिस歆ं इंश «सेकर को अब हम इसने रख करेंगे जहां हमने सोडा उसलें किया ता वह हम यहां पर इस करेंगे यह सोड़ा पूरा दाल दिया है कंटिनुसली क्लॉपवस डारेक्शन में फेटना है जैसे आप देख सकते हैं यह से तैसे फेट लिए तो यह हमारा बैटर जो है वह फर्मेंट होना स्टार्ट हो जाएगा देखिए मेरा जो बैटर वह फर्मेंट हो रहा है इससे कंटिनुसली दो से तीन मिनिट आपको तो इतना है आपका बैटर अच्छे से फर्मेंट हुआ है तो आप समझ दिया आपका डोपला प्रॉपरली बनेगा जिसे आप देख सकते हैं कितने बबल्स आए इसका मतलब यहां मेरा जो डोपला है वह प्रॉपरली बन हमारे मेरे मेरे घ्ली याज यह पर अम्हारत जो पानी है वह बहुत गरम हो चुका हैं मैं इसमें लखेंगे sulphोश और दूबंसरे प्लेट डालोंगी हमें एक प्लेट सेट कर दिया अब हम इसे बेटर पुराइब आप देख सकते हैं हमारा बेटर अच्छे से से हो गया है अब हम इसे कवर कर देंगे है फंहरा से 20 मिनिट के खुर कहें लिए आपको टाइमिग चेट करना है 15 थु 20 मिनिट का मैं आप 20 मिनिट का टाइमिंग सेट कर लोगी हम से 20 वा खोल के देखेंगे कि हमारा दुपला रेडि है या नि अब हमारा डूपला जब तक रेडी होता है तब तक हम यहाँ पर लगाएंगे तड़का तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है तड़का पैन हम ग्यास वान करेंगे पैन को गरम होने देंगे अब इसमें हमारे आइट करेंगे आइल मैंने यहां पर एक बड़ा चमचोई लिया है हम और गराम में देंगे यहां पर हमारा तेल जो है वो गराम हो चुका है अब हम इसमें दालेंगे तीली और राई आप देख सकते हैं यहां पर हमारा तटका रेडियो हो गया है अब हम रेडिय करेंगे चीनी का पानी जो कि हम जोगले में उपर से दालेंगे जिससे हमारे डुकले का स्वाथ और भी टेस्टी हो जाएगा तो चीनी का पानी बनाने के लिए हमें चाहिए वह ऐसा पानी जो कि मैं यहां ले रही हूं मैंने आपर दो से तीन चमच पानी लिया है अब हम इसमें डालेंगे एक चमच चीनी और हम इसे अभी अच्छी तरह मिक्स कर देंगे इसे हम पाच मिनिट के लिए नियुस करके ऐसे जग देंगे तो यह जो चीनी है यह मेल्ट हो जाएगी और हमारा चीनी का पानी रेडियो हो जाएगा हमारा चेनी का पाने रेडियुं हो गया है हमारा तड का रेडियु हो गया है हम इन दोनो ų डोकले के ओपर दालना है हमें 20 में हमारी ढोकला प्लेट निकाली है आप दिख सकते हैं हमारा ढोकला जो है वह रेडी हो चुका है आप हम इसे छोटे चोटे पीसेश में कट कर लेंगे कर दो है अब हम इसे गार्निश कर लेंगे गार्निश करने के लिए मैंने यहां पर जो चीनी का पानी बनाएं था पहले हम दालेंगे आपको इसे अच्छी तरह सब भी डोकलो में लाना है अब हम इसमें लालेंगे जो टर्गा हमने बनाएं था हो इस अच्छी से पानी पूचिछ आपे जाउरे जहीड़ जोका न दोander हुआ जो इसे अच्छी पार दॉपारण। मंक आफा स्पाह जार्निश कर लेंँगे द्षास्स अब हम इसमें डालेंगे रनिया पति जो कि हमारा लास्ट इंग्रेडियन्स है आप देख सकते हैं हमारा जुक्ला खाने में बहुती स्वाजिस दिख रहा है आप हम इसे प्लेटिंग कर लेते हैं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना लागे थैंक यू पर वाचिंग मैं वीडियो